Hey guys, welcome back. So title पढ़ के आपको समझ में आ गया कि ये कितना इफ़ेक्टिव डाइट है। आज मैं आपसे शेयर करूंगी एक इजी डिलीशियस लेस कुकिंग वाला डाइट। 15 दिन के लिए इसे आप फॉलो करें और फटाफट inch loss और weightloss करें। जो लोग ये डाइट को एज it is follow करेंगे आपको रिजल्ट मिलेगा ही मिलेगा। और ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस का अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना करो। सुबह उठ के आपको अपना डे स्टार्ट करना है एक कप सिंपल गर्म पानी से। नेक्स्ट 8 से 9 बजे के बीच में अपना ब्रेकफास्ट करना है और ब्रेकफास्ट में आप इन ऑप्शंस में से कोई भी एक ऑप्शंस ले सकते हैं, ऑल्टरनेट डे पे ऑल्टरनेट करके भी ले सकते हैं। पहला ऑप्शन में आप पनीर सैंडविच ले सकते हैं, उसके साथ एक cup green tea. Second option में आप एक सैंडविच ले सकते हैं, उसके साथ एक कप ग्रीन टी। और थर्ड ऑप्शन में आप वन स्टफ्ड रोटी ले सकते हैं, साथ में एक कप ग्रीन टी। मैं आपसे एक इजी वे से पनीर सैंडविच का रेसिपी शेयर कर रही हूँ जिसमें आपको कुकिंग करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, फटाफट से रेडी हो जाएगा। तो इसके लिए 2 स्लाइस ब्राउन ब्रेड लेना है, उसमें 1 स्लाइस पनीर का देना है, कैप्सिकम, टोमेटो, ऑनियन, कैरेट, जो जो वेजिटेबल्स आपके पास अवेलेबल है डाल दीजिए। थोड़ा सा पिंक सॉल्ट और ब्लैक पेपर पाउडर डाल दीजिए, ऊपर से और एक स्लाइस डाल दीजिए और एक स्लाइस ब्राउन ब्रेड डाल दीजिए। हमारा सैंडविच जो है बिल्कुल तैयार है। इसके साथ आप एक कप ग्रीन टी ले सकते हैं। बस पनीर जो है आपको 50 टू 70 ग्राम से यूज़ करना है सैंडविच के अंदर। इसको आप थोड़ा सा ग्रिल करके भी ले सकते हैं अगर आपको रॉ अच्छा नहीं लगता है। बस दोनों साइड से 1 मिनट के लिए बहुत क्विक बन जाता है ये सैंडविच और बहुत टेस्टी भी है। ट्राई ज़रूर करें। साथ में एक कप सिंपल ग्रीन टी लें। ब्रेकफास्ट के 20 से 30 मिनट बाद आपको लेना है लेमन डिटॉक्स वाटर। इसे बनाने के लिए 200 एम एल पानी में हाफ टी स्पून ग्रेट किया हुआ अदरक और 1/4 टी स्पून सिनेमन पाउडर डालें। इसको 3 से 4 मिनट लो फ्लेम पे उबालें। इसको छानने के बाद इसमें आधा नींबू का रस निचोड़े, अच्छे से मिला दे और इसको वार्म सिप करें। ये हमारे मेटाबॉलिज्म को हाई करता है, इम्यूनिटी को बूस्ट करता है और अगर सही डाइट के साथ इसे इनकॉर्पोरेट करेंगे तो ये पूरा बॉडी फैट और बेली फैट को मेल्ट करने में मदद करेगा। नेक्स्ट लंच जो करना है 1 से 2 बजे के बीच में। लंच ऑप्शंस में पहला ऑप्शन में ले सकते हैं Oats पनीर करी या फिर दलिया उपमा जिसमें ढेर सारा वेजिटेबल्स लगेगा, कम दलिया, लेस ऑयल, या फिर 1 से 2 बेसन एंड बर्ले मिक्स चीला, उसके साथ 100 ग्राम लो फैट कर्ड। मैं आपसे Oats पनीर करी का रेसिपी शेयर कर रही हूँ, बहुत ही डिलीशियस वाला रेसिपी है। ये जो रेसिपी है बस 5 मिनट में ही बन जाएगा। तो इसे बनाने के लिए पैन में 1 टीस्पून ऑयल डालना है और उसमें चॉप किया हुआ कैप्सिकम और प्याज डाल के कुछ सेकंड्स के लिए इसको सौटे करना है। फिर इसमें 100 ग्राम्स लो फैट पनीर डाल देना है, मिक्स करना है अच्छे से।
इसमें एक चॉप किया हुआ टमाटर डाल देना है, थोड़ा सा पिंक सॉल्ट और ब्लैक पेपर पाउडर डाल दिया। अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। इसमें चाहे तो आप लास्ट में थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ा सा लेमन जूस भी ऐड कर सकते हैं, पर मैं नहीं ऐड कर रही हूँ। और मैं अलग पैन में हाफ़ कप के जैसा Oats डाल दिया, थोड़ा सा रोस्ट कर लूँगी और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के बस एक मिनट के लिए बॉईल कर लूँगी। फिर ये जो बॉइल्ड Oats है इसमें वो सॉटेड वेजिटेबल्स डाल दूँगी, मिक्स कर लूँगी। लास्ट में धनिया पत्ता डाल दूँगी एक अच्छा फ्लेवर के लिए। स्प्रिंग ऑनियन भी डाल सकते हैं आप। और ये जो Oats पनीर ग्रेवी है बिल्कुल तैयार है। ये बहुत ही टेस्टी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें और इसके साथ एक खीरा ज़रूर लें।
इवनिंग स्नैक में आप ले सकते हैं एक कप ग्रीन टी और उसके साथ थोड़ा सा रोस्ट किया हुआ चना या फिर थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स।
और डिनर को सात से आठ बजे के बीच में ज़रूर कंप्लीट करें। डिनर ऑप्शंस में आप ले सकते हैं स्प्राउट सलाद, वेजिटेबल सूप या फिर फ्रूट मिक्स। ये तीनों में से कोई भी एक ले सकते हैं। मैं आपसे स्प्राउट सलाद का रेसिपी शेयर कर दे रही हूँ। ये स्प्राउट सलाद में आप पनीर के बदले में चिकन या फिर एग भी ऐड कर सकते हैं।
इसके लिए मैं एक कप स्प्राउट्स ले लिया। ये मेरा घर पे बनाई हुई स्प्राउट्स है, ये मूंग का स्प्राउट्स है और इसमें मैं ऐड कर दे रही हूँ एक चौथाई कप सोक किया हुआ चना। चना को मैं रात भर सोक करके रखी थी, वही ऐड कर दे रही हूँ। और इसमें मैं एक टेबलस्पून चॉप किया हुआ प्याज, थोड़ा सा ग्रीन चिली, एक टेबलस्पून चॉप किया हुआ टमाटर, लेमन जूस, थोड़ा सा फ्लैक्सीड का पाउडर, रॉक सॉल्ट पाउडर और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। नेक्स्ट इसमें मैं डाल रही हूँ 150 ग्राम लो फैट पनीर या फिर टोफू और साथ ही साथ इसमें थोड़ा सा रोस्टेड जीरा पाउडर भी डाल सकते हैं, इसका जो इसका फ्लेवर है बहुत ही अच्छा आता है, और थोड़ा सा सिनेमन पाउडर। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। हमारा जो स्प्राउट्स एंड पनीर सलाद है वो तैयार है। ये डिलीशियस भी है और ये वेट लॉस के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है।
ये जो सलाद है ये दो पर्सन के लिए है। अगर आप अपने लिए बना रहे हो तो पनीर का क्वांटिटी आधा कर दे, और अगर दोपहर को लंच में या फिर ब्रेकफास्ट में पनीर लेंगे तो डिनर में पनीर नहीं लेंगे, ऑल्टरनेट करके लेना है। अगेन डिनर के आधा घंटा बाद लेना है लेमन डिटॉक्स वाटर। हर दिन एटलीस्ट 20 से 30 मिनट वर्कआउट करें, स्किपिंग, रनिंग, योगा या फिर कोई भी home workout. Junk food, cold drinks, chips, sweets, ये सारी चीज़ों को बिल्कुल अवॉइड करें। तीन से चार लीटर पानी पिए हर एक दो घंटे में एक दो ग्लास करके, और अपने आप को हाइड्रेटेड रखें। कोई भी सवाल हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए हेल्दी खाएँ और स्वस्थ रहें।